असलाम अलेकुम, welcome to educational English medium तो आज हम करने वाले हैं 7th standard का जोग्राफी का importance of oceans के all questions and answers तो let's go ओके तो आपके lesson का नाम देखेजिए importance of ocean ओशन की importance आपका lesson होगा और अब सम exercise मतब जो भी पुरा दिया वह हम इसके पुरे questions and answers करने वाले है तो first question आपका क्या है find the odd man out तो देखें यह आपका question और आपको चार option आपके question में दिये गए होगे है ना तो देखेंगे अब मैं इसका आपको इद्दम easy समझा देखें मतब आप लोगों को मतब एक समझा दूंगे ना यह answer तो फिर आपको easily करने को हो जागा चार option दिय गया देखे आपको इचार में नहीं लिखना होगा यह यह आपको आपको बिखना नहीं लिखने के complement is ansear ओर यह लिख देना है men अंगे बिखांगे तो आपवह मत लिखने आपको लिखना है आपको लिखना है अगर आपको नहीं लिखना है तो आप लिखिए नहीं लिखिए नहीं लिखिए इसका एक एक एक्स्प्रेशन दिया हुए और इसको एक्स्प्रेशन दिया हुए और यहाँ अपना सलूशन करके आंसर तो आपका आंसर क्या होगा आपको यह नहीं लिखना है आपको क्या आपका आंसर है यह आपका आंसर है अपना यह जो डाग में वह आपको एक आंसर मता आपका तीसरा वाला जो है वह आपका राइट है और वेन आउट मेंसे तो यह देखिए यह सबसे अलग है चले आप आगे करते हैं उसका भी मैंने नीचे दिया हुए आपको छेत अपलिक सकते हो आपको करने वाले हैं आप लोगों को दिया हुआ है और आपको नीचे दे दिया है यह और साथ में यह भी हां बैंगल भी क्या है ना आप लोग बंगाल क्योंकि आप लोग की सोचेंगे नहीं से भी है आपका वाला ऑप्शन राइट रहेगा और उसके नीचे भी हमने आपको दिया है आपको चिटाप लिक सकते हो और यह अदर आर ओशन सो के चलिए अब यह देख लिए हमारे चार ओप्शन इसमें भी है और इसमें भी मैं आपको बता दू नैचरल गैस हमारा अंसर है यह वा नबर बी विच टाइप्स डज में डज मैं गेट फ्रॉम दा ओशन मतलब कौन कौन से चीज़ है जो हम इनसान जो ओशन से हमें मिलता है उसके बार में आपको लिखना अप सोचे ने कितनी सारी चीज़े फिश और बहुत सारी मोती जो मिलती बहुत नहींगी रहती वह भी औ तो यह देखें आपका यह कोश्यन है तो अब स्लेशन मीन सांसर में आपको इधर पता देती हूं पहले आप यह देखेंगे आपका आंसर है छे पॉइंट का चे पॉइंट का तो फिर भी छोटा कि इस एव बहुत सारी मिलती है पहले आप अगर इसे पेपर में लिखोंगे ना तो man get the fall living type from the ocean तो इसे ना आप एक आंसर का base बनता है तो अच्छा रखता है तो आप यह भी लिखना है पुरा solution दिया हुए छे point का आपको पुरा लिखना तो अब आप चुके हैं मेरा question number B Why is the economic to carry out transport by weather waterways यह आपका question है तो देखे इसका भी हमने solution करके निचे दो point में answer दिया है बहुत छोटा से जल्द यली से से आपका अपनी book में write कर लीजिए और इसका हमने does और does करके आप हमेशे अपने exam में लिखा करें तो इससे फोकात अच्छा होता है तो इससे बहुत अच्छा आपका answer रनता है चलिए तो question number B का 3 हमारा question आप करेंगे है Why is there a difference in the minds of regions close to the oceans and regions far away from the oceans आपका यह क्या है question आपका है fourth question तो यह आपका third question है B का तो इसका भी solution बहुत बड़ा है विकाज यह सवाल ऐसा कुछ अच्छा है यह फिर भी उसके सामने छोटा है लेकिन आप देख सकते हो हम आपको कितने point दे रहे one second छे point दे रहे लेकिन सब छोटे है वो सिफ लंबी लंबी से हमने जादा दा तो दूब जादा देख रहे है तो आप इसका पुरा इसका पुरा स्ट्रेंशोट ले लीजिए एड हमारा चुगा है question मतलब हमें बी का four question है यह देखिए बी का four question है तो यह fourth question हमारा यह देखिए which constants are leaked along the cost of the दाप प्रेक्टेश ओशन तो यह आपका question है तो इसका देखिए बस इत्तुस answer आप जल्दी से लिखे देए solution करके लिखावा यह आपका पुरा answer है यही पर हमने seven standard का geographical six questions importance of oceans के all questions ने answer कर दिया अगर आपको video अच्छा लगे तो like, share and comment and also subscribe अगर आप मेरे channel पे हो तो आप छिएदाव कर आपको gk पढ़ना है तो मैं gk के भी video बनाती हूँ अगर आपको online कहां गया है के आपको speech day नहीं है republic day के लिए तो आप मेरे इसमें speech देख सकते हो मैंने speech भी आप लोगों को दिये and like, share and comment and subscribe bye bye, tada, Allah, peace, take care